Hello students, welcome back to the part two of theories of international trade. चलो होपफुली आप वो सारी चीजें कवर कर चुके हैं। दो दो ही थ्योरीज पढ़ी थी, बट ठीक है, एक बेसिक आइडिया लग गया आपको कि इंटरनेशनल ट्रेड की जो थ्योरीज है वो क्या है। तो अब हम बात करते हैं स्टूडेंट आगे और कौन-कौन सी थ्योरीज है, जबकि पार्ट वन में मैंने आपको जो बेसिक आइडियाज थे, जितनी भी थ्योरीज हमें इस चैप्टर में कवर करनी है वो बता दिए थे। तो अब हम बात करेंगे पार्ट टू के अंदर और जो बची हुई थ्योरीज हमारे पास है वो कौन-कौन सी है। तो कंपैरेटिव advantage theory, सबसे पहले हमारे पास कौन से कंपैरेटिव advantage. अब स्टूडेंट्स पहले एक बात समझो कि कंपैरेटिव advantage का क्या मतलब है। देखो, एब्सोल्यूट advantage में हम बात कर रहे थे कि एक कंट्री को उस तरीके से ट्रेड करना चाहिए जिसके अंदर उस कंट्री के पास सबसे ज्यादा क्या है, स्पेशलाइजेशन। तो अगर आप किसी चीज में स्पेशलाइज्ड हैं, उस चीज को बनाइए, दूसरी कंट्रीज को भेजिए और अपना पैसा अर्न करिए। Comparative advantage theory, comparative cost का आप मतलब समझ रहे हो कि मैं भी कुछ बना रहा हूं और वही चीजें तुम भी बना रहे हो। हम एक काम करते हैं, हम, हम उन दोनों चीजों में जो आप भी बना रहे हो जो मैं भी बना रहा हूं, हम ये देखते हैं कि कंपैरेटिवली किसको क्या बनाना सस्ता पड़ रहा है। ठीक है, स्पेशलाइजेशन की बात नहीं है, किसी भी कंडीशंस की वजह से कोई चीज हो सकता है कि मुझे सस्ती बन जाए और आपको महंगी बन रही हो। तो हमें इस पर्टिकुलर थ्योरी में जो सबसे मेन चीज है स्टूडेंट, वो क्या देखना है, कॉस्ट रेशो। कॉस्ट रेशो का मतलब है कि अगर एक चीज मैं बना रहा हूं और वही चीज आप बना रहे हो तो कॉस्ट रेशो क्या आएगी। ठीक है, सिमिलरली दूसरी चीज अगर वही मैं बना रहा हूं आप बना रहे हो तो कॉस्ट रेशो क्या आएगा। इस कॉस्ट रेशो से वी कैन डिसाइड कि कौन सी चीज तुम्हें बनानी चाहिए कंपैरेटिवली क्योंकि तुम्हें चीप पड़ रही है, और कौन सी चीज मुझे बनानी चाहिए कंपैरेटिवली जो मुझे चीप पड़ रही है। तो यहाँ पे स्पेशलाइजेशन की बात ही नहीं आएगी। अब जैसे कि लेस डेवलप्ड कंट्रीज है वो स्पेशलाइज तो किसी चीज में है नहीं, लेकिन आप सोच के देखो क्योंकि वो लेबर अबंडेंस है और लेबर अबंडेंस होने की वजह से एक जस्ट एग्जाम्पल के लिए हो सकता है कि एग्रीकल्चर वहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन और बाकी चीज के से सही हो तो बेटर रहेगा वो काम वहां पे करवाना। And that is the reason आप समझ सकते होगे कि जो डेवलप्ड नेशन है वो अपनी ज्यादातर इन्वेस्टमेंट चाइना में और इंडिया में और अदर ईस्टर्न जो एशियन कंट्रीज है उसमें करते हैं, क्योंकि उनको पता है ना कि वहां पे लेबर बहुत चीप है तो वो चीज बनानी सस्ती पड़ जाएगी। तो आप समझ रहे हो कॉस्ट रेशो का मेन काम होता है किसके अंदर, कंपेरेटिव कॉस्ट थ्योरी के अंदर। चलो थ्योरी पढ़ते हैं। तो कंपेरेटिव advantage theory क्या कह रही है? Classical economist David Ricardo presented, जिसे हमने बात की एब्सोल्यूट advantage theory, वो किसने दी थी? वो दी थी अल्फ्रेड, सॉरी एडम स्मिथ ने, जो फादर ऑफ इकोनॉमिस्ट थे, इकोनॉमिक्स थे, जो मैंने आपको बताया था। तो classical economist David Ricardo presented the law of comparative advantage in his book Principles of Political Economics. He further elaborated the labour theory of value. Student please, uh, यहाँ पे ध्यान दो, जो लेबर थ्योरी ऑफ वैल्यू है, ये थ्योरी मैंने क्या कहा था आपसे कि एक बंदा फाउंडेशन रखता है, उसके बाद ही आप उसमें से जो भी एरर्स एंड ओमिशन है उसको हटा करके नई थ्योरी बनाते हो। तो अगर आपको याद आ रहा हो तो मैंने आपको समझाया था कि जो एडम स्मिथ थे उन्होंने ही लेबर थ्योरी ऑफ वैल्यू को प्रपोउंड किया था, राइट। तो on which the famous and still unchallenged theory of comparative advantages in cost और theory of comparative differences in cost was based upon. He stated that if one nation is more productive than the other in both lines of production, mutually advantageous trade can still take place provided other nation is not equally less productive in both lines of production. वो कह रहे हैं हो सकता है कि अगर मैम एक या दो तीन चार चीजों की बात करें तो एक नेशन जो है वो क्या है, बहुत प्रोडक्टिव होगा किसी चीज को बनाने में, किसी एक दो तीन चार प्रोडक्ट को बनाने में, दूसरा नेशन उससे कम प्रोडक्टिव होगा, लेकिन स्टिल इतना भी कम प्रोडक्टिव नहीं होगा कि वो उन चीजों को बना ही ना सके, कि उसको बिल्कुल ही मना ही कर दो कि भाई तुझे ये काम करना ही नहीं है, ऐसा नहीं होगा, right. Okay, the less efficient nation should specialize in the production of and export the commodity in which its absolute advantage is less. देखो क्या लिखा है, the less efficient nation should specialize in the production of and export the commodity in which its absolute disadvantage is less. जिसमें तुम्हारा एब्सोल्यूट डिसएडवांटेज कम है, ठीक है, उस चीज को तुम्हें क्या करना है, उस चीज को तुम्हें नहीं बनाना है, कंपैरेटिवली जिसमें तुम अच्छे हो तुम उसके ऊपर काम करो। आगे, this is the commodity in which the nation has a comparative advantage, यही वो चीज है जिसमें तुम्हें कंपैरेटिव एडवांटेज मिलेगा। On the other hand the nation should import the commodity in which its absolute disadvantage is greater. मतलब जो तुम्हारा एब्सोल्यूट डिसएडवांटेज है, एब्सोल्यूट का मतलब क्या है कि भाई पता है कि तुम इसमें बिल्कुल ही बेकार हो, तो जो जिसमें तुम सच में बिल्कुल बेकार हो उसको इंपोर्ट कर लो। This is the commodity of its comparative disadvantage, क्योंकि कंपैरेटिवली तुम ये काम खराब कर रहे हो तो उसे करने की जरूरत ही नहीं, राइट। तो इससे इनकम भी बढ़ेगी, वेलफेयर भी बढ़ेगा, रिसोर्सेज भी अच्छे यूज होंगे। लेकिन जैसा कि मैंने कहा था कि कोई भी थ्योरी तो अजम्पशन है, और यहाँ पे अजम्पशन, यहाँ थोड़ा एक मिनट में ब्लैक पेन ले लेता हूँ ताकि मैं पॉइंटर्स हाईलाइट कर सकूँ कौन कौन से अजम्पशन के हैं। सबसे पहला हमारे पास ये रखा है, for the sake of convenience Ricardo assumes that there are two nations. He took England and Portugal as examples in his demonstration. वो कह रहे हैं कि भाई उन्होंने ये माना कि भाई दो ही नेशंस है और जिसमें उन नेशंस को हाईलाइट किया गया किसके हिसाब से, England and Portugal, like model को कॉम्प्लेक्स ना करके इजी रखने के।
फिर नेक्स्ट हमारे पास अजम्पशन है ओनली टू कमोडिटीज, केवल जो है दो कमोडिटीज के बारे में जिक्र किया जाएगा सो दैट आराम से कॉस्ट रेशियो जो है वो इजीली कैलकुलेट किया जा सके, ठीक है। Ricardo assumes labour theory of value, cost of each commodity is expressed in terms of labour alone which is the only factor of production. देखो जो चीजें ऐसी होती है ना, यही बाद में क्रिटिसिज्म बनती है, ठीक है। Supply of labour remain fixed, okay. All units of labour are homogeneous, इसका मतलब क्या है कि सारे लेबर की जो एफिशिएंसी होगी बराबर होगी, तुम ऐसा नहीं कहोगे कि इस लेबर की एफिशिएंसी ज्यादा है इसकी कम, ऐसा नहीं होगा। Labour is fully employed in both the nations, the theory is spelled out in terms of long period. वो कह रहे हैं किसी भी लेबर, किसी भी कंट्री में जो लेबर है अनएम्प्लॉयड नहीं है, सारे लेबर का यूटिलाइजेशन करने के बेसिस पे ही बताया गया है, राइट। नेक्स्ट है it is perfectly mobile within each nation but perfectly immobile across nation. वो कह रहे हैं कि जो लेबर है उसको करना क्या आपको याद रखना है कि वो एक जगह से दूसरी जगह एक कंट्रीज में आसानी से घूम सकते हैं, बट ऐसा नहीं होगा कि तुम दूसरी कंट्रीज में उनको भेज रहे हो, ये चीज नहीं होने वाली, right. Factors of production are rational and knowledgeable. Rational का मतलब है कि वो डिसीजन मेकिंग अच्छी करते हैं। रैशनल का मतलब ये हो गया कि जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो पार्शियलिटी किसी तरह की नहीं करेंगे और उनके पास नॉलेज है। Labour is used in the same fixed proportion in production of all commodities, मतलब जो जितने लेबर तुम इस कंट्री में लगाओगे किसी चीज के प्रोडक्शन में उतने ही तुम्हें वहां भी लगाने हैं, ये नहीं कि तुम एक जगह कम एक जगह ज्यादा कर दो और फिर तुम डिफरेंसेस को लेकर के आओ, राइट, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास अजम्पशंस क्या दे रखी है, नेक्स्ट अजम्पशन है absence of transportation cost on carrying trade between the two nations, ठीक है। तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मत लेके चलो, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट से क्या हो गया तो फिर बात आएगी कि इतना पैसा लग गया मंगाने में, ले जाने में और पैसा लग रहा है, तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। Commodities are produced under the law of constant labour cost. Student बात करते हैं constant labour cost. Constant labour cost का मतलब ये हो गया कि तुम ये कहना चाहते हो कि जो तुम्हारा हर यूनिट का प्रोडक्शन हो रहा है वो सेम कॉस्ट पे हो रहा है। कांस्टेंट लेबर कॉस्ट का मतलब हो गया जो लेबर को रेट तुम यहाँ पे दे रहे हो वही रेट तुम उस कंट्री में भी दोगे, right. Similar taste in both the nations तभी एक्सचेंज हो सकते हैं। Technical knowledge remains unchanged, okay. There is free trade with no barriers, okay. Trade with between the two nations takes place on the basis of barter system के मैं ये अच्छा बना रहा हूं तो वो अच्छा बना रहा है, ट्रेड कर लेते हैं। The international market is perfect so that the exchange ratio of the two commodities is the same, ठीक है। Demand is not considered to be deficient और either national और इंटरनल मार्केट। तो क्या है, डिमांड को तुम डेफिशिएंट वगैरह मान के नहीं चलोगे, ठीक है, ओके। जस्ट अ मोमेंट स्टूडेंट्स।
ठीक है, आगे Given these assumptions, Ricardo shows that trade is possible between two nations even if one country has an absolute advantage in the production of both commodities but a comparative advantage in production of one. मतलब हो सकता है कि एब्सोल्युटली वो दोनों चीजों को बहुत अच्छा बना पा रही हो, लेकिन पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है कि कंपैरेटिवली जो है वो एक ही चीज को अच्छा बना पा रही है और कंपैरेटिवली वो दूसरी चीज को अच्छा बना पा रही है, तो जिस चीज को कंपैरेटिवली वो अच्छा बना रही है वो उससे तुम ले लो, राइट। चलो अब स्टूडेंट देखो क्या है कि ये कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल के थ्रू हमें समझना है। यहाँ पे देखो क्या कहा गया है आपसे, यहाँ पे आपसे एक सिंपल सी बात की गई है कि इंग्लैंड जो है वो वाइन की कितनी यूनिट बना सकता है, 60, और क्लोथ की कितनी बना सकता है, 80। पोर्तुगल वाइन की बना सकता है 150 और क्लोथ की 100। तो अगर आप ध्यान से देखो तो आपको एक बात समझ में आएगी, इंग्लैंड 60 बना रहा है 80, पोर्तुगल वाइन और क्लोथ दोनों ही बहुत अच्छा बना रहा है, क्योंकि वाइन बना रहा है 150 जबकि क्लोथ बना रहा है 100, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसी जगह पे इंग्लैंड को देखता हूं स्टूडेंट, तो इंग्लैंड क्लोथ मतलब वाइन तो खैर एक्चुअली में वो बहुत कम बना रहा है, बट क्लोथ वो कुछ खास कम नहीं बना रहा। अगर देखा जाए तो इसने 100 बनाई है, उसने 80 बनाई है, तो कुछ खास कम नहीं बना रहा। इसी के बेसिस पे हम जो है अपना पूरा एनालिसिस कंपैरेटिव advantage theory का करते हैं। चलो देखते हैं क्या है। अब देखो इसमें क्या है, Portuguese labour is more efficient than the English labour for sure, right, ठीक है। In the production of wine as well as cloth, it has to incur less labour cost in the production of each unit of the two commodities. So Portugal has an absolute advantage in production of both wine and cloth. For England, the opposite is, opposite is true, right? But Portugal would benefit by producing wine and exporting it to England as it possesses greater absolute advantage in it than in cloth as shown with the, देखो इसको छोड़ो, अब मैं मेन आपको दिखाता हूं जो कॉस्ट रेशियो है। अब कॉस्ट रेशियो के बेसिस पे आपको एनालिसिस कैसे करना है ये ध्यान से देखो। कॉस्ट रेशियो ऑफ वाइन निकालेंगे तो ये हमारे पास आ गया 60 यूनिट जो है इंग्लैंड में बनता है, ठीक है, और 150, तो कॉस्ट रेशियो कितना आया 0.67% का, ठीक है। अगर कॉस्ट रेशियो ऑफ क्लोथ निकालेंगे तो 80 यूनिट्स कहां पे आया है इंग्लैंड के अंदर, और 100 कहां पे आया है पोर्तुगल के अंदर, तो ये कितना आ रहा है 0.8 आ रहा है, ठीक है, 0.8 और 0.67। अब आप समझ रहे हो, ठीक है। So as the cost ratio of cloth is higher in England, अगर हम रेशियो ऑफ क्लोथ की बात करेंगे तो क्योंकि इंग्लैंड ऊपर है ना, तो इंग्लैंड में कितना है 0.8 है, मतलब हायर है। It has comparative advantage in the production of cloth, उसको कंपैरेटिव advantage मिल गया क्योंकि आप अगर रेशियो निकाल रहे हो तो इस हिसाब से आपके पास 0.8 आया। While it has comparative disadvantage in the production of wine, these figures are reverse for Portugal. For this country, the अगर हम देखो अब पोर्तुगल के लिए निकाल के देखो, पोर्तुगल के लिए कितना आएगा 150 बाय 60, तो ये आपके पास आएगा 15 बाय 6, मतलब five by two, so two point five percent आ गया, if I am not wrong, है ना, पाँच अपॉन दो ढाई, three five fifteen, three two six, हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। और अगर हम पोर्तुगल के लिए निकालें तो ये रेशियो कितना आएगा, हंड्रेड अपॉन में एट्टी, राइट। तो ये कितना परसेंट आ गया आपके पास, ये आपके पास आएगा टेन अपॉन में एट। सॉरी स्टूडेंट्स, मेरी अकाउंट थोड़ी कैलकुलेशन वीक है, तो I am using this calculator, ten divide by eight, तो that is one point two five percent. तो हो गया रिवर्स ट्रू कि आप देख सकते हो कि अगर पोर्तुगल के लिए देखा गया तो पोर्तुगल के लिए जो फेवरेबल आया है वो क्या आया है, वो वाइन आया है, ठीक है, जबकि इसके लिए क्या फेवरेबल आया था, क्लोथ। तो ये बात होती है जिसके पास जो चीज जो रेशो क्या आ जाए ज्यादा बेटर। तो यहाँ लिखा है the cost ratio of wine is thus is 150 by 160, that is 3 by 2, 1.5, while cost ratio of cloth is 100 by 180 which is 1.25. So thus, thus Portugal has comparative advantage in the production of wine and comparative disadvantage in the production of cloth. तो ये स्टूडेंट आपको समझना है, राइट। चलो अब हम बात करते हैं जैसे कि जैसे सारी थ्योरीज है, हर थ्योरी की क्रिटिसिज्म है, इस थ्योरी की क्रिटिसिज्म क्या है। Comparative advantage theory is often criticized for the unrealistic assumption it is based upon. The assumption that labor, the only factor of production, is homogeneous, which is false, and is used in fixed proportion is not true. There is generally some possibility of substitution of labor for capital or for other factors in the process of production of the commodities. Thus, the law of comparative advantage should not be based on the labor theory of value. It should rather be explained in terms of opportunity cost. इसका मतलब समझे आप, इसका मतलब स्टूडेंट ये है कि देखो पॉसिबिलिटी पूरी पूरी हो सकती है कि किसी कंट्री के अंदर लेबर बहुत ज्यादा है, किसी कंट्री के अंदर कैपिटल बहुत ज्यादा है। तो इस चीज को अज्यूम करते हुए कि, कि भाई दोनों जगह लेबर सेम होगी, ये तो फिर बात गलत होगी ना। किसी जगह पे लेबर से आपको काम सस्ता पड़ सकता है, किसी जगह पे कैपिटल से आपको सस्ता पड़ सकता है। तो आपको ये चीज हमेशा सोच के रखनी चाहिए कि लेबर थ्योरी ऑफ वैल्यू पे नहीं होनी चाहिए, opportunity cost के टर्म में होनी चाहिए कि अगर मैं इतनी यूनिट्स को अपने देश में इस चीज की इतनी यूनिट्स को सेक्रीफाइस कर रहा हूं तो उसके बिहाफ पे जो दूसरा गुड है वो मेरे को कितना बन जाएगा। तो अगर मेरी कंट्री में opportunity cost क्लोथ को प्रोड्यूस करने की बहुत ज्यादा आ रही है तो मैं आपसे ले लूंगा, लेकिन अगर मेरी कंट्री में opportunity cost उस चीज के बहुत कम, बहुत कम है तो फिर तो बेटर है कि आप मुझसे लो। तो मतलब रेदर देन इस बात को अज्यूम करके कि सारे लेबर की प्रोडक्टिविटी एक जैसी होगी, रेदर देन इस बात को अज्यूम करते हुए कि तुम ए, मतलब होमोजीनियस के केस में प्रोडक्शन करोगे, opportunity cost के बेसिस पे जो प्रोडक्शन है वो की जानी चाहिए। तो यहां से स्टूडेंट हमें क्या मिलता है, हमारा नेक्स्ट जो थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड है which is opportunity cost theory, ठीक है। तो opportunity cost theory पे तो मैं आऊंगा, पहले जरा एक बार मैं आप लोगों के कॉन्सेप्ट रिकॉल करा दूं। मुझे पता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑलरेडी opportunity cost आता होगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सालों से लगातार पढ़ते आ रहे हो, बट अज्यूमिंग that जिनको नहीं आता या जो थोड़ा बहुत भी भूल चुके हैं, मैं उनके लिए फॉर अ क्विक रिवीजन करा रहा हूँ। आपको जिनको आता है आप आगे स्किप कर देना वीडियो। स्टूडेंट्स, opportunity cost का मतलब क्या होता है? In economics it is known as cost of the next best alternative foregone. ठीक है, अब जो स्टूडेंट्स वो कहेंगे भाई इजी तो बुकिश भाषा हो गई, समझाओ इसे क्या होता है इसका मतलब। देखो स्टूडेंट, जो भी डिसीजन तुम लेते हो उस डिसीजन को लेने के लिए, वो काम को करने के लिए तुम्हें और बाकी काम जो है वो सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। एक बात तो शायद आप में से बहुत से स्टूडेंट्स को याद होगी that resources are limited in nature. अगर रिसोर्सेज लिमिटेड है तो मैं एक साथ सारी चीजों को इक्वल अमाउंट में सही से नहीं प्रोड्यूस कर सकता। तो रिसोर्सेज क्योंकि लिमिटेड होते हैं तो एक डिसीजन लेने के लिए दूसरे को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। लेकिन आप हमेशा कोशिश ये करते हो कि जो चीज आप चूज कर रहे हो वो बेस्ट हो, है ना। देखो बहुत सिंपल सी बात है, एक होता है गुड, एक होता है बेटर, एक होता है बेस्ट। हम अपनी सोच समझ के हिसाब से हमेशा बेस्ट को टारगेट करते हैं, लेकिन उस बेस्ट के लिए तो उसके जस्ट पहले था बेटर, उसको छोड़ते हैं। मैं गुड की बात नहीं कर रहा क्योंकि गुड तो नेक्स्ट टू नेक्स्ट हो गया ना। बेस्ट को चूज करने के लिए जस्ट मैंने क्या सेक्रीफाइस किया, बेटर, तो that is what the cost for best is, right. जैसे कि एक टिपिकल बुक एग्जाम्पल, या तुम एक बात समझो कि तुम्हें कोई बंदा बोल रहा है कि भाई एक काम कर, सौ रुपए तेरे पास हैं, दो जगह तू इन्वेस्ट कर सकता है, एक तू म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकता है और एक तू फिक्स डिपॉजिट में इन्वेस्ट कर सकता है। म्यूचुअल फंड में अगर तू इन्वेस्ट करेगा, अज्यूमिंग that अभी रिस्क फैक्टर सेम है, म्यूचुअल फंड में तू इन्वेस्ट करेगा तो देखो फिफ्टीन परसेंट मिलेंगे और एफडी में तू इन्वेस्ट करेगा तो देखो दस परसेंट मिलेंगे। तो आप कहोगे भाई इसमें सोचने जैसी बात क्या है, मैं तो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करूंगा, तो सोचने वाली बात ही नहीं है। लेकिन in order to gain this fifteen percent student आपने क्या सेक्रीफाइस किया, टेन, क्योंकि अगर फिफ्टीन में पैसा ना लगाते तो कहां पे लगाते, वो टेन परसेंट के लिए पैसा लगाते, तो दैट इज व्हाट इट। अब अगर हर चीज जो तुम डिसाइड करते हो, जो चीज तुम डिसीजन एक्शन लेते हो, उसके तुम्हारे को अपोजिट भी देखना पड़ता है कि मेरे इसकी वजह से क्या हो जाएगा, है ना। अब एक बात समझो, अब इसको मैं थोड़ा सा सोशल वे में समझाता हूं तो आप ज्यादा कनेक्ट कर पाओगे। अगर आप अंडर एज, जो भी आपके घर में आपके सिबलिंग्स हैं उनको अंडर एज के केस में बाइक, स्कूटी, गाड़ी वगैरह दोगे, मान लो कोई छोटा सा सामान लेके आना था जिसके लिए वो शायद मेट्रो पे या बस पे या ई रिक्शा, ऑटो, उबर करके जा सकते थे, लेकिन आपके पास बाइक स्कूटी थी तो आपने सोचा यार बाइक से जाके जल्दी ले आएगा, ठीक है, तो आपने बेस्ट समझा कि भाई ये बाइक से चला जाए।
लेकिन स्टूडेंट उसकी opportunity cost बहुत हाई हो सकती है, क्योंकि अंडर एज के केस में अगर किसी भी ट्रैफिक पुलिस ने पकड़ लिया, अज्यूमिंग दैट आपके पास कोई जैक नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो अगर उस केस में पकड़ लिया तो जो आपको फाइन मतलब पेनल्टी देनी पड़ेगी, और कोई भी केस अगर कुछ भी मिस हैपनिंग हो गई तो उसके रेपरकशंस इफेक्ट बहुत हाई होंगे। इस केस में जो तुम्हारा छोटा सा बेनिफिट था कि तुम्हें कोई सामान मंगाना था जो शायद ओला उबर से चार सौ रुपए में जाकर के लाना पड़ता, ठीक है, और तुमने सोचा कि भाई बाइक दे देता हूँ, स्कूटी दे देता हूँ, पचास रुपए के तो पेट्रोल लगेगा, जल्दी काम हो जाएगा, काम भी जल्दी हो जाएगा, लेकिन उसकी opportunity cost जो स्टूडेंट है वो क्या होगी, बहुत हाई। कैसे बहुत हाई हो गई, क्योंकि मैंने आपको बता दिया। तो that is what opportunity cost means. तो इसी बेसिस पे हमें क्या करना है, opportunity cost theory को जो है समझना है, ठीक है। तो opportunity cost of a commodity is defined as the amount of a second commodity that must be given up to release just enough resources to produce one additional of the first. वो कह रहा है कि देखो इसका मतलब क्या है कि amount of second commodity that must be given up, मतलब कितनी यूनिट्स मैं एक कमोडिटी की सेक्रीफाइस करता हूं जिससे कि मैं दूसरे गुड में, मतलब मैं एक, एक मैं दो चीजों की प्रोडक्शन करता, वाइन और क्लोथ की, तो वाइन में से मैं कितने ही लेबर ले लूं, ठीक है, जिससे कि मैं क्लोथ में एक एडिशनल यूनिट को प्रोड्यूस कर सकूं। तो Habeler used this concept to explain the law of comparative advantage. In this form, this law is referred to as the law of comparative cost. Consequently, the nation with the lower opportunity cost is said to have a comparative advantage in the production of that commodity. वो क्या देखो, वो क्या कह रहा है कि एक नेशन जिसकी opportunity cost क्या होगी, लो रहेगी, is said to have a comparative advantage in the production of that commodity and comparative disadvantage in the production of other commodity. तो आपको करना क्या है, आपको कंपैरेटिव कॉस्ट कंपेयर करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो किया हुआ है, इंग्लैंड में दिया गया कि भाई अगर इंग्लैंड क्या करेगा, इंग्लैंड के पास ऑप्शन है वाइन और क्लोथ का, तो वाइन के केस में वो क्या है, sixty by eighty, three by four आ रहा है, ठीक है। और क्लोथ के केस में वो कितना आ रहा है, अच्छा इसको साथ साथ ना परसेंटेज में कन्वर्ट करते रहते हैं तो थोड़ा सा आसान और हो जाएगा हमारे लिए। तो थ्री बाय फोर ये स्टूडेंट आ रहा है आपके पास कंपेरेटिवली जीरो पॉइंट सेवन फाइव, और ये हमारे पास है four by three, that is one point three three, okay. और अगर हम नेक्स्ट बात करें तो ये है हमारे पास थ्री बाय टू, तो three by two again one point five, and student then हमारे पास है two by three by three, that is zero point six.
अब अब देखो स्टूडेंट क्या कह रहा है वो, अब हमें इन्हीं को कंपेयर करना है। अगर इंग्लैंड जो है, ठीक है, इंग्लैंड क्या करे, अगर अपना वाइन टू क्लोथ का रेशियो, वाइन टू क्लोथ, तो उसके पास कितना आएगा 0.75, ठीक है, और अगर क्लोथ टू वाइन निकाले तो वो कितना आएगा 1.33। इसका मतलब समझ रहे हो, इसका मतलब स्टूडेंट ये हुआ कि अगर वो वाइन छोड़ दे, ठीक है, सॉरी मतलब क्लोथ छोड़ दे, तो उसको कितने यूनिट का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा 0.75 का, लेकिन क्लोथ के केस में कितना करना पड़ेगा 1.33। लेकिन अगर पोर्तुगल के केस में देखा जाए तो पोर्तुगल के केस में इसमें कितना है 1.55, जबकि क्लोथ के केस में कितना है 0.66। तो कंपैरेटिवली देखो किसको कहां फायदा हो रहा है, कंपैरेटिवली इन दोनों को अगर देखा जाए तो इसको यहां फायदा है, राइट, क्योंकि 1.5 है, और कंपैरेटिवली इन दोनों को देखा जाए तो इसको यहां फायदा है। दैट इज हाउ आपको ये डिसाइड करना पड़ता है। देखो आगे एनालिसिस किया हुआ पढ़ते हैं। And England has the lower opportunity cost of the two nations in producing cloth and Portugal has lower opportunity cost in producing wine. कैसे? ये देखो यहाँ पे इसके पास कितना आ रहा है स्टूडेंट्स 1.33 और यहाँ पे कितना आ रहा है 1.5। ये फिगर्स आपने याद रखनी है क्योंकि अभी हम पढ़ेंगे इन्हीं को। देखो वो कह रहे हैं thus the England is comparative advantage in producing cloth and Portugal is comparative advantage in producing wine. As long as the opportunity cost of production for a good differs in the two nation, one nation has a comparative advantage in the production of one. देखो यहाँ लिखा हुआ है कि England will gain from trade if it can get more than three by four units of wine by exporting one unit of cloth. वो कह रहा है कि इंग्लैंड को ट्रेड से जरूर फायदा होता है, लेकिन कब? जब वो थ्री बाय फोर यूनिट से ज्यादा जो है वाइन बाय एक्सपोर्टिंग वन, मतलब मैं एक क्लोथ को एक्सपोर्ट करता और इससे ज्यादा मुझे फायदा हो जाता, right. Likewise Portugal gains from trade if gets more than two by three unit of cloth by exporting unit of wine. So in like जो हमें समझाया हुआ है, trade between two country does not take place in case of equal cost differences. अगर दोनों की कॉस्ट इक्वल तो क्यों होना है? In this case the opportunity cost of producing the two commodities is the same in both the countries. So the production possibility curves will coincide with no possibility of gain from trade to either country. तो वो कह रहे हैं कि देखो सिंपल सी बात आपको याद रखनी है, जब तक तुम्हें दोनों जगह से कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है, तब तक कोई फायदा नहीं है। तो कंपेरेटिवली जो तुम सस्ता बना सकते हो तुम उसमें फायदा करो, दूसरा जो चीज सस्ता बनाएगा तुम उसमें फायदा करो, ठीक है, इस तरीके से आपका काम चलेगा, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं, स्टूडेंट नेक्स्ट बात करते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, आप इसे रीड कर लेना, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा आपको, ठीक है। ये अगेन एक एग्जाम्पल हमें दे रखा है, जस्ट अ मोमेंट, मतलब ये बस हमें comparative cost like opportunity cost के बेसिस पे डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल दे रखे हैं, तो इन एग्जाम्पल्स को आप अपनी बुक से जरूर रीड कर लेना ताकि आपको ये सारी चीजें जो है आराम से क्लियर हो जाए, ठीक है।